बेंगॉल में छेना की कई मिठाया बनती है और इन सब में से मेरी फेवरिट है मैंगो चमचम सबसे पहले दूद को गरम करना है विनेगर या फिर निम्बू का जूस यूस करके हम दूद को फाड लेंगे छेना को कपड़े में ट्रांसफर करेंगे और इसे पानी से धोलेंगे एकसेस पानी को निचोड के निकाल ले हाथ की हतेली यूस करके छेना को अच्छे से मैश करना है जब तक ही एकदम स्मूध ना हो जाए ये करने में 7-8 मिनिट लगेंगे इसे डिवाइड करके रोल करें और मैंने इसे फ्लाटन किया है बिल्कुल बबलिंग गरम चाशनी में इसे पंदरा मिनिट के लिए धक के पकाना है इसे एक से डेड़ घंटे तक चाशनी में ही थंडा होने देना है फिलिंग के लिए मैं यूज करी हूँ मीठा केसर वाला मावा इसमें थोड़ी सी क्रीम डालके इसे अच्छे से विप करना है यह बिल्कुल विप्ट क्रीम की तरह हो जाएगा छेना के पीसस को मैंने बीच में से कट कर लिया है बेंगॉली क्रीम को इसके बीच में लगाए अगर आप चाहे तो थोड़े मैंगो इस भी बीच में डाल सकते हैं अपने हिसाब से इसे डेकोरेट कर लें इस पर डालेंगे लॉट्स अफ चॉप्ट मैंगो पिस्ता रोस पेटल्स और वर्क से इसे गानिश करें और इंड लें